सबी बक्तों को श्री शिवाय नमस्तु उप्यम हर हर महादेव आज मैं आपको एक ऐसे दोश के बारे में बता रहा हूँ जो कि गुरुची ने अपनी कता में बताया था जाने अन जाने में मुझे और आपको ये दोश लगा हुआ है और हमें नहीं पता कि ये दोश क्या है और हमें किस प्रकार ये दोश लग गया है तो क्या होता है ये दोश ये जो दोश हमको लगा है ये बगवान के परशाद का अपमान करने पर लगा है और ये जो हमने अपमान किया है वो जान करके नहीं किया लेकिन जाने अंजाने में अपमान कर दिया अब मैं आपको बताता हूँ कि हमने किस प्रकार से बगवान जी के परशाद का अपमान किया तो सबसे पहले हम जब परशाद लेकर आते हैं गर पे यदि मंदिर के लिए परशाद लेकर आ रहे तो कभी कबार तो हम सीधे शौप से ही मंदिर पर परशाद ले आते हैं और उसको छड़ा के घर ले आते हैं लेकिन कभी कभी पहले शौप से घर पर परशाद ले आते हैं उसके बाद मंदिर लेके जाते हैं तो जब हम परशाद को घर पर रखते हैं तो कभी-कभी ध्यान नहीं रहने पर जो हमारा बैड है जानी कि बिस्तर है जिस बिस्तर या बैड पर हम सोते हैं रात में रात में जिस बैड पर हम सोते हैं को पलंग कहते हैं उस पलंग पर जब हम सोते हैं तो जाने अन जाने में उस परशाद को इस पलंग के उपर रख देते हैं और इस पलंग पर रखने पर उसका दोश हमारे सर पर लग जाता है यदि आपने परशाद छड़ा कर रखा है बगवान जी को परशाद छड़ाया है तो भी दोश लगेगा, और यदि बिना छड़ाय पलंग पर रख दिया, तो भी दोश लगेगा, तो इसी दोश की वज़े से क्या होता है, हमारे गर में लड़ाईयों हो जाती है, दन की कमी हो जाती है, और कर्ज भी बढ़ता जाता है, पर हम समझ नहीं पाते, और फिर हम ना जाने किस-किस के चक्कर में पढ़ते हैं, तो इसलिए आपको इस दोश का यदि, कभी आपने जाने अन जाने में गल्ती से, परशाद को पलंग पर रख दिया हो, जान करके नहीं, लेकिन जाने अन जाने में परशाद पलंग पर रख दिया हो, तो उसका आपका दोश लगा है, आप उस दोश का निवारन और उपाय कर लीजिए, क्योंकि हम जानते नहीं है, हमें पता ही नहीं है, कि पलंग पर परशाद रखने से दोश लग जाता है, अब उसका सबसे सुन्दर उपाय जो गुरूची ने बताया है उनीके अनुसर मैं आपको इस उपाय को बता रहा हूँ यदि मान लीचे कि आपने मंदिर के परशाद को रखा है तो आप मंदिर में जाकर इसका उपाय कर सकते हैं यदि घर पर जैसे कि आप आपके घर पर जो मंदिर है उस मंदिर के लिए परशाद लेकर आते हैं वो परशाद आपने बिस्तर पर रखा है या पलंग पर रखा है तो उसका उपाय आप आपके घर पर कर सकते हैं तो सबसे पहले मंदिर के लिए समझ लीचे, दोनों के लिए उपाई सेम है, पस थोड़ा सांतर होगा, जो मैं आपको भी बता दूँगा। तो सबसे पहले यदि मंदिर के लिए परशाद लेकर आए और आपने गलती से परशाद विस्तर पर रख दिया। तो आपको क्या करना है, मंदिर की जो चोकट है, जैसे ये मंदिर की चोकट है, वैसे शेव महापुरण में तो लिखा है कि लीपना करना है आपको मंदिर की चोकट पर, और लीपना तो गोबर से होता है, आज के करम में गोबर तो कहीं मिलता नहीं इतनी जल्दी से, और मिर पिल जाता है तो फिर हम हमारे पास इतना समय नहीं रहता तो क्या करना है जो पोंचा जैने कि जिस कपड़े से हम पोंचा लगाते हैं अपने घर में उसी कपड़े से मंदिर की इस चोकट को लीप देना है पोंच देना है जब आप इसको पोंच दोगे तो पोंचने के बाद में इसके दोनों सिरो पर स्वस्तिक का निर्मान करना है एक स्वस्तिक यहां बनाना है और एक स्वस्तिक यहां बनाना है जब आप दोनों स्वस्तिक बना दो तो इन दोनों स्वस्तिक पर एक एक आपको सफेद फूल रखना है एक सफेद फूल इस स्वस्तिक पर और एक सफे फूल रखने के बाद में आप बगवान से प्रात्ना कीजिए कि मुझसे कलती हो गई है जाने अंचाने हो गई है मुझे इसके लिए शमा कर दीजिए तो यदि मंदिर के परशाद के साथ ऐसा हुआ है तो ये दोनों फूल उटा कर आप मंदिर के अंदर रखिया है और यदि मान लिजिए कि आपके घर परशाद लायते जो घर वाले मंदिर के लायते यदि उसके साथ में ऐसा हो चुका है आपने कलती से रख दिया तो उपाय तो ये सेम तो सेम है करना बिल्कुल ऐसे ही है लेकिन मंदिर जहां आपका जिस कमरे के अंदर है उस कमरे की चोवकट पर यानि के दरवाजी की चोवकट पर आपको यह उपाय करना है और जो दो पूल आप उठाओगे सफेद कलर के फूल उन दोनों फूलों को आपके घर के अंदर रख लेना उसके बाद इस दोज का निवारन हो जाएगा कर में लड़ाईयों होती होगी वे भी समाप्त हो जाएगी साथ में धन की कमी और करजी करजा भी समाप्त होना लग जाएगा और धन भी आने लग जाएगा सभी बक्तों को शिरी शिवाहे नमस्तू प्या